विज्ञान पढ़े या आस्था? इन दिनों पाश्चात्य जगत में एक रोचक चर्चा चल रही है। आस्थावादी सवाल उठाते हैं कि क्या पाठ्यक्रम में डार्विन का विकास सिद्धांत पढ़ाया जाना चाहिए? विज्ञान के समर्थक कहते हैं कि क्या पाठ्यक्रमों में आस्था विश्वास को स्थान देना उचित है? दोनों ही वर्गों के अपने अपने तर्क और तथ्य हैं। तर्क भी ऐसे हैं कि तथ्यों से कोसों दूर और यथार्थ से परे एवं पार। वैज्ञानिक समझ की भी क्या कहें, जो जीवन को भी जड़ पदार्थ के रूप में परिभाषित करने का दुस्साहस करती है। कोई भी अपने हठ और कुतर्क को छोड़ने को राजी नहीं है। इस उधेड़बुन में पिस रही है तो कच्ची वह की कोमल एवं नाजुक मानसिकता। आखिर क्या पढ़े और क्या न पढ़े। आस्थावान स्कूलों में बच्चों को डार्विन के विकास सिद्धांत पढ़ाने के पक्षधर नहीं है। केवल यदि उस आधार पर बच्चों को जीवों के विकास के बारे में वैज्ञानिक समझ दी जाएगी तो बाइबिल की इस मान्यता का क्या होगा कि इस दुनिया और उसके तमाम जीव जंतुओं को ईश्वर ने सृजित किया है। प्रश्न यह नहीं है कि जीवन की उत्पत्ति का यथार्थ क्या है। प्रश्न यह है कि यदि तथ्यपरक और वैज्ञानिक समझ का पाठ पढ़ाया जाएगा तो ईश्वर की स्थापना के सिद्धांत का क्या होगा, जो सृष्टि निर्माण की प्रक्रिया को अधिकतम दस हजार वर्ष पूर्व पीछे की ओर ले जाता है, जबकि विकासवाद का सिद्धांत इससे करोड़ों वर्ष पूर्व की बात करता है। विज्ञान और वैज्ञानिक सिद्धांत एक गहन प्रायोगिक अनुसंधान का परिणाम है। विज्ञान से जो पाया गया है उसके पीछे वैज्ञानिकों का समय साध्य एवं श्रम साध्य गहन शोध निहित है। विज्ञान आस्था पर नहीं, प्रयोगों पर निर्भर करता है और धर्म अनुभवों पर। अनुभवों के रंग विविध हो सकते हैं एवं उसे एक वैज्ञानिक के समान प्रयोग करके दिखाया भी जा सकता है। दूसरी ओर विज्ञान के पदार्थ केंद्रित अन्वेषण में भी अनुभव का स्थान हो सकता है। प्रख्यात वैज्ञानिक आइंस्टीन के इन दार्शनिक विचारों में विज्ञान एवं आस्थावादी सिद्धांतों के बीच एक संबंध झलकता है। इसके अभाव में अर्थात आस्थावादियों का यह भय है कि हमारे धार्मिक सिद्धांतों का क्या होगा तथा विज्ञान को अपने अनुसंधान क्षेत्र से मोह एवं वैज्ञानिक शब्दावलियों से राग के कारण ही वर्तमान विडंबना पैदा हुई है। परंतु जो भी हो, विज्ञान ने स्वयं को सदियों तक प्रमाणित किया है और इसी का परिणाम है कि उसे सर्वोच्च प्रामाणिकता प्राप्त। आधुनिक वैज्ञानिक एवं दार्शनिक इयान स्मिथ ने एक बड़ी हैरानी प्रकट करते हुए कहा है कि आज के अत्याधुनिक आविष्कारों के पुरोधा एवं विज्ञान के जन्मदाता पाश्चात्य देशों में ही आस्थावादियों की रूढ़ मान्यता वैज्ञानिक सिद्धांतों एवं नियमों पर हावी पड़ रही है। विज्ञान पर धर्म का अवांछनीय दबाव सदियों पुराना है। विज्ञान ही नहीं, हर क्रांति के पुजारी को रूढ़िवादियों ने अपार यातना एवं मृत्युदंड तक दिया है। इसी संदर्भ में अमेरिका में सन 1925 में एक घटना घटी। टेनेसी में एक विज्ञान शिक्षक जॉन स्कॉट्स पर इसलिए मुकदमा चलाया गया क्योंकि वे चोरी छिपे स्कूल के बच्चों को जीवों के विकास का ज्ञान दे रहे थे। इस मुकदमे को बंदर मुकदमा, मंकी ट्रायल के नाम से जाना जाता है। उस शिक्षक के प्रयत्न को गलत करार दिया गया और उसे वैज्ञानिक शिक्षा देने का दोषी पाया गया। यह घटना वहाँ घटी जहाँ पर वैज्ञानिक तकनीकी के विभिन्न प्रयोग एवं उपयोग किए जाते हैं। जॉन स्कॉट्स के मुकदमे के 80 वर्ष बाद अमेरिका के कंसास में अदालत के समान एक सुनवाई का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य था विकासवाद रूपी वैज्ञानिक पढ़ाई को बंद कर। सन उन्नीस सौ सतासी में अमेरिकी सर्वोच्च न्यायालय ने इसी तरह के एक मामले में निर्णय दिया कि सार्वजनिक विद्यालयों में विकासवाद के साथ ही सृष्टिवाद की पढ़ाई नहीं की जा सकती। वस्तुतः विकासवाद के विरुद्ध उठाए गए इस कदम का कारण है कि यह सिद्धांत ईश्वर के द्वारा सृष्टि किए जाने के सिद्धांत का निषेध करता है और दैवी सिद्धांत को नकारने के इस अपराध में कोपरनिकस, ब्रूनो जैसे वैज्ञानिक विचारक मृत्युदंड पा चुके हैं। गैलीलियो भी दंडित हो चुके हैं। इसी दैवी सिद्धांत के पक्षधर कुछ पाश्चात्य देशों के राष्ट्रपति भी हैं, जो अपनी सार्वजनिक घोषणाओं में विज्ञान से भी अधिक आस्थावादियों पर भरोसा करते हैं। यहाँ पर न विकासवाद का समर्थन करने की बात कही जा रही है और न आस्थावादी सिद्धांतों की अवहेलना की जा रही है। वस्तुतः तथ्य यह है कि हर सिद्धांत की एक विशिष्ट प्रायोगिक प्रक्रिया होती है और इस प्रक्रिया में यदि वह खरा न उतरे, प्रवाहित न हो सके तो इस पर पुनर्विचार करना चाहिए। हाँ, यह ध्यान देने योग्य है कि धर्म के अनुभवों को विज्ञान की प्रयोगशाला में पूरी तरह से प्रमाणित कर पाना संभव नहीं है और विज्ञान के सिद्धांतों को भी आस्था श्रद्धा के क्षेत्र में नहीं देखना चाहिए। एक का विषय है जीवन और उसके अस्तित्व का गहन रहस्य तथा दूसरे का आधार जीवन के लिए आवश्यक सृष्टि एवं उसके घटकों का अन्वेषण।
यो बाहरी ढंग से देखने पर दोनों विपरीत एवं भिन्न प्रतीत होते हैं, परंतु ये सिक्के के दो पहलू हैं तथा दोनों एक दूसरे पर आश्रित हैं। पदार्थ जगत के अध्ययन एवं अनुसंधान से प्राप्त निष्कर्ष से मानव जीवन को अपार लाभ मिला है, उसके विकास में सहायता मिली है और ठीक इसी तरह धर्म से प्राप्त प्रज्ञा, मेधा, विवेक, संवेदना एवं सहानुभूति से इस वैज्ञानिक संसाधनों का जन कल्याण के लिए उपयोग किया जा सकता है। आज की वर्तमान स्थिति भी कुछ ऐसी ही है, जो धर्म एवं विज्ञान दोनों आपस में टकरा रहे हैं। इस टकराहट ने, आपसी विरोध ने एक दूसरे की गति को शून्य कर दिया है। दोनों के मिलन एवं समन्वय के अभाव में स्थिति यहाँ तक आ पहुँची है कि विकास की ओर बढ़ने वाले कदम अब विनाश की ओर मुड़ने लगे हैं। विज्ञान की अपार समझ एवं संसाधनों की ढेरी में नीच की जिंदगी अबूझ बन गई है। भौतिक विकास के चरम शिखर पर गर्व करने वालों को अपने ही जीवन को संवारने सुधारने की कला नहीं आती है। इसके ठीक विपरीत जो धर्म के सिद्धांतों का बखान करने वालों के विचार भी बड़े ही अवैज्ञानिक नजर आते हैं। कहीं पर किसी के साथ कोई मेल नहीं, योग नहीं, संयोग नहीं है। समस्याओं के इस चक्रव्यूह में फंसी जटिलता से उबरने का एक ही मार्ग है, एक ऐसी विद्या की खोज जिसे समग्र मानव जाति का विज्ञान कहा जा सके। इसे अपनाकर ही खंडों में बटे हुए जीवन के अस्तित्व को संपूर्णता एवं समग्रता से अनुभव किया जा सकता है और यह अनुभव बताता है कि सार्थकता आपसी टकराव में नहीं, सहयोग में है, क्योंकि धर्म एवं विज्ञान एक ही व्यापक अस्तित्व के मूल्यवान अंश है। ऐसी समग्र शिक्षा की आवश्यकता है जिसे समुचित ढंग से पाठ्यक्रम में विकसित कर बच्चों को पढ़ाना चाहिए तथा बच्चों को भी इसे जीवन में उतारना चाहिए। ऐसा हो सकने पर मानवीय क्षमताओं का विकास होगा और महाशक्तियों की आपसी टकराहट रुकेगी। ये पुनः एकजुट हो हमारे विकास को आगे की ओर बढ़ा। इस समग्र विद्या को ही वैज्ञानिक अध्यात्मवाद कहते हैं। यह उल्टे को उलटकर सीधा करने की विधि है। इसमें मौलिकता का आध्यात्मिकता के साथ, व्यक्ति का समाज के साथ और श्रद्धा का तर्क के साथ अपूर्व मिलन देखने को मिलता है। इसी तरह इसमें व्यक्तिक विकास के साथ वैश्विक विकास का भी समुचित स्थान है। इसी से मनुष्य में देवत्व का उदय एवं धरती पर स्वर्ग का अवतरण संभव है। अखंड ज्योति, नवंबर 2005, पृष्ठ 17 और 18। धन्यवाद।